Hello and welcome to ileana tech. तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है हमारी PFMS portal पर, जो पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम है। इस वीडियो के थ्रू हम आपको बताएंगे कि जो आपने Cashbook है वो आप यहाँ से कैसे देख सकते हो एंड then उसके थ्रू आप अपनी जो स्कूल की जो Cashbook है उसको आप क्या कर सकते हो, मेंटेन कर सकते हो। तो वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल ileana tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो यहाँ पर सबसे पहले आप क्या करोगे, लॉगिन करोगे। आपने जो लॉगिन करना है वो आपने जो डाटा ऑपरेटर है उसके अकाउंट से करना है। तो यहाँ से आप क्या करोगे, लॉगिन पर क्लिक करोगे और यहाँ पर आप लॉगिन करोगे एक डाटा अकाउंट से। तो मैं एक डाटा ऑपरेटर के अकाउंट पर लॉगिन करूंगा एंड then वहां पर आपको बताऊंगा कि जो आपने Cashbook है वो आप कैसे मैनेज कर सकते हो, कैसे देख सकते हो। प्लस मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा इसमें कि आपके जो PPA हैं, जो आपने थर्टी फर्स्ट मार्च को आपने क्या किए थे, जनरेट किए थे, उनको भी आप यहाँ से क्या कर सकते हो, देख सकते हो। तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, लॉगिन करता हूँ। तो यहाँ पर मैंने लॉगिन किया हुआ है एक डाटा ऑपरेटर के अकाउंट पर एंड then यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ कि मान लीजिए कि आपने थर्टी फर्स्ट मार्च को एक कोई एक्सपेंडिचर क्रिएट किया था एंड then आपने उसको उसका PPA भी जनरेट कर दिया, उस PPA को आपने Print नहीं लिया, तो वो Print आप कैसे ले सकते हो, उसके लिए आपने यहाँ पर एक्सपेंडिचर में जाना है। एक्सपेंडिचर में देखिए यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन आएगा ई पेमेंट Print एडवाइस, आप यहाँ पर क्लिक करोगे एंड then यहाँ पर जिस स्कीम के आपने PPA जनरेट किए थे, तो यहाँ पर समग्र शिक्षा अभियान के आपने PPA जनरेट किए थे अगर, तो आप उसको सिलेक्ट करोगे एंड then अगर आप एडवाइस नंबर यहाँ पर लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो, अदरवाइज वो यहाँ पर सभी को सर्च कर देगा। तो यहाँ पर मैं 21 22 को सिलेक्ट करता हूँ एंड then search करता हूँ, तो ये प्रोसेसिंग लेगा। आप देखिए यहाँ पर ये सारे जो PPA हैं ये आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आप सिंपली यहाँ पर क्लिक कीजिए एंड then इसको जनरेट कीजिए और आपका जो PPA है वो आपके सामने आ जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर इसको क्लिक करता हूँ एंड then यहाँ पर मैं इसको ओके करता हूँ, तो यहाँ पर जो आपका PPA है वो आपका यहाँ पर डिस्प्ले करवा देगा। इसको सेव एज पीडीएफ कर दीजिए, आपके सिस्टम में ये क्या हो जाएगा, सेव हो जाएगा। तो इसको आप यहाँ से सेव कर सकते हो। अब बात आती है कि हमने जो Cashbook है, Cashbook को कैसे मेंटेन करना है, या यहाँ पर आपको एक फीचर मिलता है Cashbook का, तो वही Cashbook आप क्या कर सकते हो, यूज करके अपनी जो स्कूल की जो Cashbook है उसको मेंटेन कर सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर जो रिपोर्ट सेक्शन है, रिपोर्ट सेक्शन पर आप क्या करोगे, क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने जो रिपोर्ट सेक्शन है वो डिस्प्ले करवा देगा। यहाँ पर एक लेटेस्ट अपडेट आएगा आपको, यहाँ पर वो लिख रहा है कि use Firefox browser for the better experience to report pages. तो अगर आपके पास कोई फायरफॉक्स ब्राउजर है तो वो आप भी यूज कर सकते हो, उसमें ये बेटर तरीके से चलेगी, बट जो भी आपके पास प्रेजेंट ब्राउजर है आप उसमें यूज कर सकते हो। इसको इग्नोर कीजिए, ये कुछ नहीं है। उसके लिए सबसे अब आपने क्या करना है, यहाँ पर कि आपने जो आ, क्या कहते हैं उसको, Cash Book, तो Cash Book के लिए आपने यहाँ पर मॉनिटरिंग में जाना है। अब यहाँ पर देखिए नंबर दो पर आपको ऑप्शन मिलेगा एजेंसी Cash Book, तो यहाँ पर आपने क्लिक करना है। जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो सबसे पहले वो पूछेगा स्कीम का नाम, तो जिस स्कीम की आपने Cash Book आपने देखनी है एंड then आप उसको सिलेक्ट करोगे। यहाँ पर मैं पी बी टू सिक्स टू को सिलेक्ट करता हूँ, समग्र शिक्षा अभियान को। ट्रांजैक्शन टाइप जो है आपकी वो आप ऑल करोगे, ठीक है। अगर यहाँ पर आपने एक्सपेंडिचर देखना है तो एक्सपेंडिचर देख सकते हो, एडवांस या ट्रांसफर, तो आप इसको ऑल पर क्लिक कीजिए। स्टेटस आपका क्या है, जो अप्रूव्ड होगी है या क्रिएटेड है या फिर ऑल है, मैं इसको ऑल पे क्लिक करता हूँ। ये यहाँ देखिए फ्रॉम डेट टू डेट, चाहे तो आप पूरे साल की देख सकते हो, चाहे आप एक महीने की देख सकते हो। तो यहाँ पर आप क्लिक कीजिए, मैं सिर्फ फर्स्ट मार्च से लेके तो थर्टी फर्स्ट मार्च जो मेरा लास्ट मंथ था, यहाँ पर जो हमें सारी की सारी ग्रांट्स आई है, सिर्फ मैं एक महीना यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ। एंड then यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, व्यू रिपोर्ट। तो जब मैं व्यू रिपोर्ट पर क्लिक करूंगा तो ये देखिए, ये मेरी आ गई सारी की सारी Cash Book. जितना भी आपका एक्सपेंडिचर था वो यहाँ पर आपके सामने डिस्प्ले करवा देगा। यहाँ पर ये देखिए, ये पूरी की पूरी Cash Book यहाँ पर आपके सामने आ गई। एंड then इसी Cash Book को आप क्या कर सकते हो, Print लेकर अपने पास रख सकते हो। Print आपने कैसे लेना है, यहाँ पर देखिए एक ये वाला बटन है यहाँ पर, जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर वो पूछ रहा है कि इसको आपने एज ए वर्ड सेव करना है, एक्सेल करना है, पावर पॉइंट करना है, पीडीएफ करना है। तो इसको मैं एज ए पीडीएफ पर क्लिक करूंगा तो ये पीडीएफ की जो फाइल है वो यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। अब मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा तो ये पीडीएफ की जो फाइल है आपके सामने यहाँ पर डिस्प्ले करवा देगा। ये पूरी की पूरी जो Cash Book है वो आपके सामने यहाँ पर आ चुकी है। आप इसका Print लीजिए, अपने पास रख लीजिए, अपनी जो Cash Book है उसको आप क्या कीजिए, मेंटेन कीजिए। तो ये थी हमारी आज की वीडियो कि आपने जो Cash Book है उसको आपने कैसे मेंटेन करना है थ्रू PFMS पोर्टल। तो अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल ileana tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you so much, जय हिंद।